हालो एव्रिवन आज से एससी छसल के एक्जाम स्टार्ट हो चुके हैं आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि फर्स जुलाई को जितनी भी शिफ्ट हुए सभी में जो कोशन्स हमें बच्चों ने बेजे हैं और जिनको हम पूरा लिख पाए हैं उन्हीं को आज हम एक उसक्ता इदर उदर हो सकता है क्योंकि बच्चोंने जो कोश्टन कोर्ट हमें भेजे यह उसके एकॉर्डिंग ने कोश्टन तयार किये हैं मेटी डीडिक में या उसमें कुछ थोड़ा सा चेंजेश ओ लेकिन टाइपस वही हैं और जो कोश्टन हर शिफ्ट में पूछा ग भी जर्म चलेंगे उनके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है मैं जली शर्मा चलिए वीडियो आपकी स्टार्ट करते हैं और इसको जरूरियो पढ़ते जाएगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं इसमें सबी शिफ्ट के मैंस के कोुष्ण तो पहले हम तो हम उसको भी explain करेंगे आपको ठीक है और algebra के भी question है SI CI के भी questions है time and work time and distance DI data interpretation के 2-3 question है और कुछ question Calculative है calculations ज्यादा है तो कोई problem नहीं है लेकिन paper बहुत अच्छा आया है overall मिलाके देखें देखें both and steam का भी एक question आया है ratio proportion के भी question आ रहे है ठीक है तो चलिए अब question स्टार्ट करते हैं कि कैसे कैसे आ रहे है देखिए आपकी जो shift होई है किसी में 11 का divisibility rule पुछा गया है किसी में 9 का divisibility rule पुछा गया है मतलब number system से एक divisibility rule का question जरूर आएगा आगे अने वाले time में आप जिसे इसमें 11 का divisibility rule पुछा गया 4 प्लस 3 प्लस 7 प्लस 8 को जोड़ देंगे फिर 8 प्लस 2 प्लस 1 ठीक है तो यह number जो भी आएगा यहां पर उनका लेंगे difference ठीक है उनका difference लेंगे अगर इसका difference 0 है या 11 या 11 के multiples हैं तो what is it उससे cancel होगी otherwise नहीं होगी ठीक है मैं आपको हिंट देती जा रही हूं कि अगर डिविजबिल्टी रूल 11 का आता है तो एक एक number को छोड़ करके add करना है फिर उसका difference लेना है और difference लेने के बाद अगर वो डिजट या तो 0 आई 11 से कटे तो वह 11 से इसे लोगे तो यह हमारा first question हो गया second question देखे नाइन का जो रूल है उसमें ऐसा है देखे एक चीज़ और समझे जैसे फर्स question है तो यह नहीं पूछा गया कि यह 11 से divisible है कि नहीं उसमें चार option दिये गया है और पूछा गया है कि कौन सा number 11 से डिवाइड होगा ठीक है तो हमने अपने कॉर्डिंग इसको ऐसे बना दिया है कि ताकि आपको चीज़स समझ भी आए कि दिविल्टी रूल क्या होता है 11 का रूल क्या लगेगा यह वाला question आया हुआ है देखे कैसे कि इसमें ना एक वेलू बतानी है और 9 की divisibility इसमें दे रखी है तो 9 का क्या रूल होता है सभी को सम करके 9 से डिवाइड होना चाहिए ठीक है तो इनको आप जोड़ दीजे 6 प्लेस टू 8 हो गया यह 15 हो गया 15 & 5 20 हो गया अब 20 में क्या एड करें कि 9 से डिवाइड हो जाए तो 7 एड कर दें यह एक की वैलू कितनी हो होगा मता अब यह बानके चलिए कि अब आगे वाले टाइम में जो पेपर होगा उसमें डिविजिबिल्टी रूल का कोश्चन जरूर आएगा तो सारे डेफिनिशन और रूस जरूर पढ़के जाए इसके ठीक है क्योंकि फ़स्टे के पेपर में आइडिया लग जाता है क अब आगे अरिवाले टाइम में कोश्चन कि स्टैक के होंगे और कौन से टॉपिक से ज्यादा कोश्चन पूछे जा रहे हैं चलिए आप यह देखिए थर्ड कोश्चन है मैं कवर 60 किलोमेटर डिस्टेंस एट स्पीड और 40 किलोमेटर पर आप इसको अच्छे से एक्स्प है 40 किलोमेटर पर हाइच से चलता है और बाकि 90 किलोमेटर की दिस्टेंस और 15 सपीड यहां से आता यह 45 किलोमेटर पर dunno 15 से बता लीए ठीक है तो आवरेज़िट इस सबसे पहले यहां से यहां तक पहुंचने का टाइब का लिजए Kylie तो सपीड हीट होता है डिस्टेंस हो टाइम तो टाइम इसकल टू क्या होगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड इसमें लगाई है यह 60 अपॉन 40 देखें यूनिट चेंज करने कि जोड़त नहीं पड़े क्योंकि किलोमीटर में है यह किलोमीटर पर आर में है ठीक है तो जो भी निकलेगा वह आर्स में निकलेगा तो इसकी ये सिस्टेंस अपॉन देस से अपॉन स्पीड होगई टाइम सिकल्टू ठीक है तो इस्टेंस टीया टाइम आपका 40 है कि याहां से यहां तर निकलेगा नाइंटी अपॉन फोर्टीफाइव ठीक है आभी कैंसल कर दीजिए नौससे कर निकलंड नवतना पता आपका 2 ठीक है अभी टू आर्स होगे यह होगे टोटल टाइम और टोटल डिस्टन्स कितनी होगी 60 प्लस 90 ठीक है तो 60 प्लस 90 अपॉन 2 प्लस 3 बाइट इसको सॉल्फ करना है आपको सिंपल देखे जीरो और यह आजाएगा 150 अपॉन तो दोनी 4 4 3 7 7 और अपॉन 2 यहां चला जाएगा ठीक है अब यह जो भी आएगा ठीक यह आपकी एवरेज स्पीड होगे यानि 300 बटेश साथ यह आपकी एवरेज स्पीड हो जाएगी किलोमेटर पर आल में क्लियर ठीक है हो सकता है कि नंबर और डिजिट अलग हो सकते हैं लेकिन सौल भी है ऐसे ही होगा क्लियर अब बात करते हैं निक्स कोश्चन की आप देख इसमें क्या कह रहा है इनर ट्रेंगल जोमेटरी का कोश्चन है इनर ट्रेंगल इंसक्राइब्ड इनर सेमी सर्कल ऑफ डायमेटर अबी मतलब की एक डायमेटर दिया है एबी ठीक है और इसी पर यह सेमी सर्कल ऐसे बना हुआ है अब इसमें क्या पूछ रहा है कि कौस एप्लस बी प्लस साइन एप्लस बी की वैलू पूछी इए थीक तो अभी आपको क्या करना है एक चीज एक हो ती है थेयरम कि सरकल में किसी भी सेमी सरकल पर जो एंगल बनता है वो हमीश का 90 डिग्री बनता है ठीक है क्योंकि थेओर हमारी क्या थी इस पर जो एंगल बनेगा इसका डबल होगा अगर यह मालो एक्स है तो यह 2x हो जाएगा ठीक है तो यह बिलकुल स्केट यह वनेटी है यह निकि यह 90 हो गया हाफ इसका ठीक तो यह 90 हो गया इसका मतलब जो एंग ठीक तो ABC ट्राइंगल अगर लेंगे तो तीनों का सम 180 होना चाहिए ठीक है तो एंगल ए प्लस एंगल बी प्लस एंगल सी इकल टू 180 डिग्री अब देगे यह अगर 90 है तो इन दोनों का सम 90 होगा यह यह प्लस बी कितना हो जाएगा यह आपका 90 है तो यह 90 उस साइड चल जाएगी यह प्लस बी 90 आ गया ठीक है अब यह 90 उठाके यहां पूट कर देना है मतलब कितनी वैल हो जाएगी कॉस 90 डिग्री प्लस साइन 90 डिग्री अब देखें कॉस 90 साइन 90 होता है वन कॉस 90 होता है जीरो आंसर आ जाएगा वन अब बात करते हैं कोशन नंबर 5 की जतन मैक्सिमम कोशन मिल सके हैं उन्हीं को हम एक्स्प्लेइट कर रहे हैं ठीक है चलिए आप देखें दो एक्वेशन आपको दी है और बताना है कि यह दोनों किस पॉइंट पर कट करेंगे ठीक तो कट वो इसी पॉइंट पर करेंगे अगर उनकी वैल्यू जो भी एक्स वाइ यह जो कोडिनेट उनकी पर करेंगे ठीक है तो कॉइंट निखालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा इनको सिंपल सॉल्ट करने एक्स प्लेस वाइज इस इकल टू फाइव एक्स माइनस वाइज इस इकल टो थी अगर हम इन दोनों को जोड देंगे तो य से वाई कैं है टू एक्सट इस इकल टू इट एक्सवाग्या पफोर ठीक है एक्स पोर आगया अब आप य को निगा लिजे यह तो इसमेंस को माइनस कर दीजे में एक्स की वैलू फ़र्स या रिए लिए या पुट कर दीजे हम फास्ट में पूट कर देते हैं तो एक्स एक्स प्लस is equal to 5 x means 4 plus y is equal to 5 to y is equal to 5 minus 4 is equal to 1 the coordinate क्या बन गए इनकी 4 और 1 एक ऐसा point है जिस पर यह दोनों equations cut होंगी clear ठीक है चलिए बात करते हैं next question की यह question time and work का इसी type का simple question आया है ठीक है और हर shift में पूछा गया है question a किसी काम को 10 दिन में करता है बी किसी काम को 40 दिन में करता है तो आपको a plus b निकालना है यह नि a plus b is equal to कितना का 1 by 10 plus 1 by 40 clear together निखालने दोनों को plus कर देना LCM ले लिजे 40 आ गया 10-4 जा और यहां पर 1 आ गया यह नि 5 by 40 8 आ गया answer इसका फिर से reciprocal कर देंगे तो दोनों मिलके उस काम को आठ दिन में complete करेंगे clear it is चलिए बात करते हैं next question की fourth हो गया फिफ्ट हां फिफ्ट question total surface area of a cube is 486 cm square finite volume अगर इस टाइब कोई question आता है आए या आगे तो आप यह समय लिजे इस टाइब मतब मेंसुरेशन अच्छे से रिवाइस करके जानी है ठीक है और इसमी क्या करेंगे देखें क्यूब का आपको surface area क्या होता है 6a square यह देखे formula निखा हुआ है ठीक है तो यहां पर दिया है 486 is equal to 6a square तो a square कितना हो जाएगा 486 upon 6 6 से cut कर दीजे 486 a is equal to root 81 means हो गया 9 ठीक है अब इसका volume पूछा है तो volume of cube is equal to volume कितना होता है a cube यहनि की 9 का cube यहनि की 729 centimeter cube यह answer correct है clear next question question number 6 in how many years simple interest is equal to principle ठीक है data change हो सकते हैं मेभी कि यह पूरा solve होगा कि नहीं होगा यह हमें भी नहीं पता अब करके देखते हैं कि निकलता है कि नहीं in how many years यहनि कि time में आप से पूछा गया है और simple interest is equal to principle यहनि कि si is equal to principle को पी एजुम किया तो दोनों आपस में इक्वल दिया हुए है ठीक है at the rate of this rate यह दे रखा है तो अभी हम क्या करें si is equal to formula p into r into t upon 100 ठीक है तो si की जगाह अगर में पी लिख दिया यह भी पी है आर की वैलू साथ दूनी चौदा और छे अठार चौदा छे को ट्वंटी बाइस सेवन पी आर ती निकालना है आप ऑन हंड्रेट ठीक है अब पी से पी तो कैंसल हो गया time कितना हो गया इसको हम क्रॉस में प्राइब करेंगे तो 700 अपॉन्टी तू से यह कट गया त अच्छे तो पंचे तस थाटी फाइब यर्स में सही है ठीक है थाटी फाइब यस इसका अंसर आ गया यह रिकिए ऐसाइए और सी आई की कोशन जरूरा रहे है एक्जाम में ठाल रखेंगा स्कों नेक्स्ट है इन टाइंगल एबीसी इस राइट अंगल एट बीपा एट सब्सक्राइब बतला बीपर पहले एक फिगर बना लें ठीक अगर यह भी है और यह 90 है तो इसको ए और सी मालने ठीक तो यानिकि इन दोनों का जो सम है यानिकि ए प्लस सी कितना होगा वनेटी में से 90 मैनिस कर देंगे यानिकि यह भी 90 हो जाएगा यह वनेटी मैनिस 90 आप sin a cos c plus cos c sin a यह यह formula किसका होता है sin a plus b का formula आपको याद करने पड़ेंगे sin a plus b का formula that is equal to sin a cos b plus cos a sin b ठीक है अगली बार हो सकते है cos a plus b पूछ लें यापको इधर की वैलू दें तो क्या होगा cos a cos b minus sin a sign ठीक है कुछ formula आपको याद करने पड़ेंगे तो अब यह यह चीज़ जो दी थी मतलब यहाँ पे यह चीज़ जो आई है यहां हमने पुट कर दी अब a plus a plus c एक पिनट यह सी है ना आता है सी आएगा क्योंकि यह दोनों में ए और सी है तो ए और सी आए और सी की वैलू कितनी है टोटल 90 है तो साइन ए प्लस सी जी 90 तो साइन 90 कितना है वन में सांसर वन आ गया इसका क्लियर अब बात करते हैं कोश्चन नमबर नेक्स की कोश्चन नमबर एट क्या कह रहा है पी जिगल टू इतना आर जिगल टी मतलब रेट और टाइम दोनों इकॉल दिया है है एसाई आपको दिया है और पूछा गया है रेट या तो रेट पूछा गया होगा यह टाइम पूछा गया होगा बतार दोनों पूछे जा सकते हैं ठीक है अब इसमें सिंपल फॉर्मिला लगाएंगे एसाई इस इकल टू पी आई टी बाई हंड्रे ठीक है तो एसाई एज नाइन फाइव वन टूछ री और यह होगया यह वं टूछ फाइव यह रेट इस आर और टी बी आर है तो यहां पर आर ही लिख देंगे दोनों इकॉल है ठीक है यह से जीरो से जीरो कैंसल और स्क्वेर इस इकल टू 9500 अपॉन 1250 अब इसका स्क्वेर रूप निकलना चाहिए पूरा-पूरा कटना भी चाहिए ठीक है जीरो से पांच 25 25 पांच यह 15 पांच यह 15 15 पांच कटीस पान उठीच चालेस चार बचान जीरो फिर पांच से कट गया पांच सत्य पांच 35 पांच कटीस डाटा कुछ गड़बड है अधर्वाइस यह देखे रूट 76 आ रहा है है ना कुछ ऐसा आएगा कि पूरा-पूरा आएगा यह मतला स्क्वार उट हो जाएगा ठीक है तो जितना आर निकलेगा वुतना ही टी होगा इसको सॉल्व ऐसे ही करना है क्लिया चलिए बात करते हैं कोश्चन नमा नेक्स्ट नाइंत की पैरिमीटर आफ तू सिमिलर ट्रांगल दे रखें रिखें रेशियो दे रखा है तो इसके एरिया होंगे यह निए वन अपॉन एक टू कितना हो जाएगा इसी को स्क्वार कर देंगे पैरिमीटर को एट स्कायर अपॉन थ्री स्कायर मेंस कितना हो गया शिक्टी फोर वाई नाई यांसर करेक्ट हो गया ठीक है आप बात करते हैं कोशन नमबर टैन की कोशन नमबर टैन क्या कह रहा है मैक्सिमम वॉल्यूम ऑफ स्पेर कट स्रॉमर क्यूब और साइड दे स्फेर करना मैकसिमम इस स्ब्सक्राइब बात यह है कि जितनी सकी साइड हो गी उतना स्फेर काडाइमीटर होगा बताइब हो यहां से या झाल की जो डिस्टेंस होगी वह टॉटल 14 होग यह जो इसकी टॉटल लेंध यह तो ठीक है अब वाल्यूम निकलना स्फेर का तो व तो 4 by 3 into pi मतला 22 by 7 into 7 cube, ठीक है, 1 7 by 1 7 to cancel ही हो गया, 4 by 3 into 22 into 49, भाई अबने इसको 3 बार लिगा, 1 7 by 7 cancel हो गया, और यहां बचा 7 square यानि 49, अब इसको solve कर लीजेगा, जो भी आएगा, वो आपका answer किसमे होगा, cm3 में होगा, clear, चलिए, यह question important है, आगली बार भी आ सकता है, हो सक radius change कर दियों, और डारिक निकालना पड़े, clear, चलिए, बात करते हैं next, the chord of very important question, very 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 important, फिर से आएगा exam में, दाने केगा, the two chords of same circle, the circle एक है, जिसमें two chords है, वो भी same side में, एक और यह है, एक और यह है, एक और यह है, ठीक है, इसको center हो माल लिया, अब जो छोटी chord है, वो नी chord है, वो उपर होगी, तो छोटी वाली, बारा हो गई है, टोटल, और बड़ी वाली 20 हो गई उपर, ठीक है, आप करना है, इस रेडियस दे रखी है, मतलब यहां से यहां तकी रेडियस, 5 root 13, और यहां से, यहां तकी रेडियस भी 5 root 13 है, clear, और आपको निकालना है, the difference between two chords, मतलब यह निकालना है, आपको, मतलब पहले ऐसे जोइन करिए, पर आपको निकालना है, यहां से, यहां तकी डिफरेंस को सपोस्ट दी बांग लिया, clear, अब आपको क्या करना पड़ेगा, पहले यह टोटल लेंथ निकाली है, उसके बाद यह लेंथ निकाली है, और इसमे इसको लिखते है M, इसको लिखते है N, ठीक है, यह O हो गया, अब हमी क्या करने, एक बार हमी यह ट्राइंगल देना है, ठीक, N, ट्राइंगल, O, C, N, ठीक, तो क्या होगा पाइथरोगों इस तोरम, इसका स्क्वार यह निए 5 रूट 13 का स्क्वार, इस इकल टू, 20 का आध रूट 13 का स्क्वार कितना होगा, 13 इंटू 25, पाइच का स्क्वार 25 हो गया, ठीक है, तो 25 इंटू 13 हो गया यह, इस इकल टू 100 प्लस O N स्क्वार, ठीक, आब इसको इंटू कर दीजे, 25 थिया, 75 हो गया, 25 और 7, 35, और यह 100 जोड दीजे, 425 O N स्क्वार, कुछ कैलकुलेशन कर बड़ेगे, क्या, 25 हो तेरा, तर 25 हो गया, 25, 25, 35, 35, और, अच्छा, माइनस होगा, इसमें से, ठीक है, यहां माइनस कर दीजे, 5, यहां 2, ठीक है, तो यह O N हो जाएगा, आपका, स्क्वार रूट ऑफ, 225 मतला 15, पंदरा निकल गया तर, यहां से, यहां तकी डिस्टेंस, ठीक है, अब दुबारा ट्रेंगल लेंगे, कौन सा? इंट्रेंगल, O M B, तो कितना हो जाएगा, यह 5 रूट 13 का, होल, स्क्वार इसक्वार इसक्वार हो तो, यह हो जाहेगा, आधा, 12 का, यहाईन यह 6 का स्क्वार, प्लेस, O M स्क् तो 6 का स्क्वार अब इसको दो इंटू करेंगी तो सेम वैलू आ जाएगी यह निए 325 में 36 माइनस कर दें इदर इस इकल टू ओम स्क्वार अब माइनस करें इसको ते कितना आ जाएगा यह जाएगा 9 और यह दर कैरी चला गया छे साथ आठ नौट दस ग्यारा एट 289 289 होता है 17 का तो ओम इस इकल टू स्क्वार रूट आफ 289 मतलब 17 ठीक है अब यह टोटल निंथ हो गई सब्सक्राइब कितना हो गया दो आंसर आ गया इसका यह इन दोनों के बीच के जो डिफ्रेंस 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 एडी वह कितनी है वह तू आगी क्लियर आगे बढ़ते हैं निक्स्ट कॉश्चन नमर्ब बारा अज सर्कल हेविंग टो टेंजेंट्स पी क्यू एंड तब क्या हुआ कि बाहर हो एक पॉइंट ठीक एक टेंजेंट यह है दूसरा टेंजेंट यह है यह एडिक्यू मान लो यह आर मान लो ठीक है ओ सेंटर हो गया फिर क्यू ओर क्यू ओर मतलब यह तो 90 90 ओगा यह दे रखाए 150 तो आपी क्यू निकालना है आज पी क्यों तो यह निकाल लाएं ठीक है तो देगे यह दोनों 90 है clear यह दोनों 90 है क्योंकि टेंजेंट है अब चारों का सम 360 के कुलेंट होगा ठीक है तो 90 90 180 हो गया यह अगर 180 में से हम इसको माइनस कर दें ठीक है तो अंसर आ जाएगा यह निए 30 डिगरी यह अंसर होगा क्लिया नेक्स्ट कोशन नमबर 13 वेरी इंपॉर्टेंट कोशन और गलत होने के चांसे सबसे जादा है यह आया हुआ है ठीक है तो ऐसे कोशन को कैसे करते हैं 7 और डिवाइड के बाद जितनी भी डिजिट है एक साथ ऐसे लिख सकते हैं अच्छा और ऐसे इसको भी 5 इंटू 1 by 5 इंटू 1 by 5 clear तो देखें एक 7 से 7 तो कड़िया एक 5 से 5 कड़िया आप इसे करना गया इसको इसे फोकल कर देंगे तो यह उपर चला जाएगा फाइव उपान 7 आंसर करेक्ट आ गया ठीक है 1 अपन 7 इंटू 5 बई 1 ठीक तो 5 उपर चला गया 7 नीचे आ गया clear अच्छा एक कोश्चन ऐसा आया है 14 अब 14 में चीज और भी है यह जो कोश्चन है न जो फ्रैक्शन वाले जो HCF निकालने वाले हो तो इनका देखिया रूल सबग लीजिए कि कोई भी वैलू दी है जैसे कि 3 by 5 7 by 9 2 by 3 इनका वालो HCF निकालना है और इनका LCM निकालना है क्योंकि यह करना अगर HCF निकालना है ठीक तो HCF of numerator upon LCM of denominator ठीक है यह यह उपर वाली डिजिट का HCF HCF किसका निकालना पड़ेगा आपको यहनि कि 372 और नीचे का LCM किसका किसका 593 ठीक है और अगर इसका LCM निकालना है तो ऊपर की डिजिट का LCM upon HCF of denominator यह formula लगेगा ठीक है तो यह question तो ऐसे करने हैं लेकिन यह जो 14 question है यह तो oral हो जाएगा सब्सक्राइब कुछ करना ही है क्यों क्योंकि लोग फॉर्म में यह तो सारी convert है यह इसको convert कर लिजे यह 1 by 2 यह 1 by 2 यह 1 by 2 होगा और LCM भी 1 by 2 होगा क्लियर चलिए आगे बढ़ते हैं जैसे यह question अब next वाली shift में भी आया है A और B किसी काम को 8 दिन में करते हैं B किसी काम को 16 दिन में करता तो एक इतने में करेगा अब एक चीज़ हमिशा द्यान रखिए कि अगर जॉइंट में दे रखा है साथ में करते हैं और अकेले का दे रखा दूसरे अकेले का पूछा है तो क्या करना है जॉइंट वाले मेंस कर देना सिंपल अंसर आजाएगा मतलब इसको कैसे करेंगे वान अपॉन एट माइनस बाइस वान बाइस सिक्स्टीन हो गया 16 जाएगा आड़ दूनी सोला एक सेकेंट सोला सेम ले लिया तो माइनस वान इसका मतलब बाइस सिक्स्टीन तो सिक्स्टीन डेज आंसर आगे इसका इस वाले कोशन का पंदर रवें का अब जो कोशन हमको मिला है वो यह है कोशन नमबर 16 टोटल स्टूडेंट्स दिया है कि आपको पूछा है कि कितने परसेंट गर्ल होंगी उसमें तो ऐसे कोशन को करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा देखें सिक्स्टीन को हम सॉल कर रहे हैं टोटल स्टूडेंट्स अगर 75 है और जब वाइस है वो अठारा है तो अठारा में से टोटल में से माइनस कर द गया और इसमें से सो मैंस किया यह चे बज़ गया चे मेंस करेंगे कितना है और भूश पांच 57 अथिक है अब 57 क्या हो जाएंगी गल्स हो जाएंगी अब पूछा कितने परसेंट गर्ल है तो गर्ल का परसेंटेज निकालने क्लिए क्या करूँगे आप 57 अपॉन 75 इंटु हंड्रेड ठीक है मतलब जितने टोटल है वो सारे नीचे आ जाएंगे और इसको सॉल्फ कर देंगे तो सॉल्फ कैसे करेंगे 25 से कट कर दें 25 या 75 तरफची चोक सो तीन से कटेंगा तीने कम तीन नमा 27 उननीस 19 परसेंट गल्स होई ठीक है अच्छा अब यह बाले जो को सकतर वाइं कोश्चन बिल्कुल वैसा है एक इसी काम को 15 दिन में करता है बीकिसी काम को बिसी में करता है दोनों मिलके कितने दिल में करेंगे यह तो इ करेंगे यह नहीं करेंगे कोशन इजी आ रहे हैं थोड़ा देखके जाएगा बहुत इजी कोशन है कुछ कोशन कैल्कुलेटिव यह साल करने में थोड़ा टाइम लग रहा है लेकिन मोसली बच्चे अच्छा पेपर करके आ हैं और इजी था पर टाफ नहीं था देकिए ऐ आलिस परसेंट मार्क्स मिले और उसके 32 नंबर ज्यादा आ गये तो इसमें देको तीन तरह के कोशन बनते हैं इसे पूछा गया है कि मैक्सिम मार्क्स नहीं कि कितने माक्स मैक्सिमम थे यह पूछ सकते हैं कि टोटल कितने पासिंग मांक्स थे ठीक है तो अभी ऐसे कोशन क और दो कैसे करेंगे मालो की मैक्सिम मार्क्स माल गो लो कितने है ंसमयों एकश है ठीक yenटी फेट्टी परसेंट ओस एटके इतने तो इसको मिले अब अत्नी नंबर और होते तो पास जाता ठीक है यानि कि इसमें यह नंबर जोड़ देंगे यानि यह हो गया passing marks that is equal to another को दूसरे कितने मिले 40% 40% of x अब इसको इतने extra मिल गया passing से तो 32 कंडा पड़ेगा यानि यह भी passing marks है यह भी passing marks है अब इसको simple solve करके value निकाल लेते हैं कितनी आईगी 30 upon 100 x ठीक है इसको साइड ले आएं माइनस 40 upon 100 x माइनस 32 माइनस 42 ठीक है कितना जाएगा यह टोकेल करेंगे तो माइनस दो दो चार चार तिन साथ और यह positive negative है यानि कि 40 में से 10 माइनस करेंगे 10 by 100 x यहां पर 00 भी कट कर सकते थी यहीं पर ठीक है माइनस में आए गाई यह तो x कितना हो गया 740 आ गया यहीं मैक्सिम मार्क्स तो 740 है अब अगर question में पूछा जाता कि passing marks कितने है तो passing marks के लिए आपको क्या करना पड़ता इसकी value या तो इधर पूट कर देंगे इधर पूट कर दें तो passing marks आ जाएंगे ठीक है तो अगर passing marks पूछता पूछ सकता है आगे भी ठीक है तो 30 by 100 into 740 इसको solve कर लेंगे तो passing marks आ जाएंगे clear और अगर passing percentage पूछता तो क्या करते टोटल जितना भी यहां नमबर आते उसको हम 740 से डिवाइड करते इंटो एक्स कर देते तो passing percentage निकल आता clear चलिए बात करते हैं question number 19 की अच्छा एक चीज़ और रखें क्वाइन वाला question exam में जरूर आया है हर shift में पूचा गया है ठीक है और इसको आपको जरूर करके जाना है कहीं जगा यह simplification में दिया है और कहीं जगा इसको ratio proportion में दे दिया है ठीक है आप देखें एक बैग में पांच रुपए 10 रुपए और 20 रुपए के coins 3-5-7 ratio में है total इतने रुपए है पांच रुपए के क्वाइन पूचे गए आगली बार हो सकता है कि तीनों पूचने आएगा ज़रूर exam में ठीक है तो आपको करना है कैसे यह suppose पांच रुपए के 3-X coins है ठीक है 10 रुपए के 5-X coins है और 20 रुपए के 7-X coins है अब करना है क्या है 3-X अब यह तो रुपीज में है 5 प्लस 5-X इंटो 10 प्लस 7-X इंटो 20 इस इकल टू 1-8-4-5 ठीक है अब इसे स्वाल्फ करिए कि यह ज़िए कि पंद्रा एक्स पचास एक्स साथ दूनी 14 एक्स टोटल कर दीजे चार पांच नो पांच छे साथ पांच छे साथ सही है चार पांच नो पांच छे साथ एक्स कटेगा यह पूरा 1-8-4-5-1-79 एक पांच यह पंद्रा दस पिच पिचास साथ दूनी 14 हां यहां बेगर पर कर दीजे साथ दूनी 14 हो गया एक इसको इंटो करिए पंद्रा पिचास और एक सो चालिस पांच नो एक तस दूसो पांच तो एक्स कितना हो जाएगा 1845 अपन 205 ठीक है पांच से कट करिए पांच ओक बीस पांच यह पंद्रा शोला सुत्रा ठारा थारा तीन बच गया पांच अकत तीस पांच पतालिस और यह नौ बार पूरा पूरा गडिया वेरी गूड एक सागे नौ ठीक है अब आपको क्या करने है एक्स की वालू यहां पूट कर रहे जब पांच रुपए के पूछें तो थ्री इंटू नाइन मता सब्सक्राइस पांच रुपए की यह आंसर हो गया क्लियर ठीक है सब्सक्राइस कर देते हैं ठीक है अब बात करते हैं कोशन नबर 20 की अब वोट वाला कोशन एक्जाम में आया है और हर बार आएगा हर शिफ्ट में पूछा गया है ठीक है वैलिड वोट वाले भी यह कितने किसको मिले एक उमीदवार को पत्चीस सो वोट मिले यह बताया ह है बच्चों ने उसके कोशन लिखा है डाटा इतरुदर हो सकता है टाइप सेम है ठीक है जीतने वाले को 3000 वोट मिले जीतने वाले को कितने परसेंट वोट अधिक मिले इसका मतलब को कैसे करेंगे जितने ज्यादा मिले यानिकी 3000 में से डाइजर माइनस कर दें जीरो जीरो पांच यह आ गया इतने ज्यादा मिले तो कितने प्रतिशत अधिक वोट मिले ठीक है तो डिफ्रेंस अपॉन कितने पच्छिस सो इंटू हंड्रेड इसको सॉल्फ कर दीजेगा जो भी आएगा वो अंसर है क्लियर नेक्स कोश्चन सी आई का है साथ साल में कोई धन दो गुना हो जाता है चार गुना कितने वर्ष में होगा बहुत एजी है और इसको हम पहले तो करते हैं इसको फॉर्मले से एकल टू पी वन प्लस आर वाई हंड्रेड की पावर टी ठीक है अगर दूगना हो गया यहीं कि पी का टूपी हो गया ठीक है तो कितने वर्ष में साथ साल में अब देखें पी से पी कैंसल होगे यह तो टू की वैलू यह आगई अब ऐसे कितने वर्ष में चार गुना हो जाएगा यहनी फोर पी इस इकल टो पी 1 प्लस आर वाई हंड्रेक की पावर टी आप टी ही रहने है और यह अगया आपका टू का स्कुर्ण इस उप्लस आर बैंड़ेक्ट की पावर टी तो यह आपको यहां ब्दू की वालु पूट कर देंगी तो साह दूनी चौदा हो हो जाएगा यह कैसे पूट कर दिया डारेक्ट सेवन और इंटू यह वाला टू यह किसके कुल इंट हो गया आप बेस से मोगा तो पावर इक्वल हो जाएगी यहीं कि साथ दूनी चौदा टाइम हो गया चौदा साल ठीक है यह तो आपने फॉर्मला लगा के किया बट आप एक कॉष्य को शिंबर निक्सके अब देगे रिशय प्रपोश्यंटकन सिंपल आया है ठीक भी रिशय प्रपोश्यन या एक कोई वाला कॉश्यन जरूर आ रहा है एस इस टूब यह टू इस टो थी बीस टो सी टीजिए तो फाईबशर लोंगा वहाट इसलिया वाट जी आ लाना है 2335 देखें यह हो गया यह बी हो गया और यह सी हो गया ठीक है इसको इंटू कर दीजएगा कट रहा है तो काटी यह दर्वाज इंटू कर देखें कट पी तुरा है समय तीन कट यह तो थ्री फाइब यह अंसर हो गया अच्छा एक बॉटन इस्टीम का कोशन आया है व ठीक है तो धारा की चाल कीया है यह पूछा गया है इस को अप करियेगा लेकिन बॉटन स्टीम का मेंängt जिरूर आ रहा है टेक्छीर बॉटन सटीम हो गया अगर ऐसे बॉट जाती है तो अगर इसको टी टाइम लगता है नेकिन वह ऐसे अगर जा रही है तो इसको टू टी कॉशन पर अजये सबेंद ata Youtube कर दो कि क्लब कॉशनों कार्ड बर पे तरह अजये ए hadi करसे कि裂 कि लगर की निकालने के पॉरणी की इतनी है और खोली निकालनी कि इतनी दो ठीस्थि निए तो भी कुछन ऊस्टनि है तहो निर्स में हमें दिक स्क्राइब जैने मैंने solve नहीं किया 60% पूरी income है अगर उसका कोई 60% खर्च कर देता है रेंट पे 20 परसेंट शॉपिंग पर खर्च करता है 80% मालो वो डोनेट कर दे ठीक है बचे हुए का 80% और लेफ्ट अमांट यहां पर कोई वैलू अगर दे दी जाए मालो की 4000 रुपर बसती है फिर आपक क्योंकि आगे आने वाले टाइम में आज जो पेपर हुआ है उसके कॉर्डिंग ही उसी टॉपिक से रिलेटेड उस टाइप के कोशन पूछे जाएंगे में भी रिपीट भी कर जाएं दो कोशन लेकिन टाइप्स वही रहेंगे रिपीट करने के चांसे कम है ठीक है चक्री चत्रवज का कोशन जरूर आया एक सरकल में कोई भी चत्रवज बना उस चक्री चत्रवज कहते हैं इसके स्पेशल चीज है कि अगर यह वैलू मालो दिये तो दोनों का एडिशन जैसे यह वन यह टू है तो एंगल 1 प्लस एंगल 2 यह 180 होता है और एंगल 2 प्लस एं लोग आगे एक्जाम देने वाले हैं यह 11 जुलाई तक जो भी एक्जाम होगा उनके लिए यह वीडियो बहुत ही इससे मतलब वो यूज करके अच्छे निम्बर आ सकते हैं रिवीजन कर सकते हैं प्रैक्टिस कर सकते हैं और बाकि जितने कोशन हमको मैक्सिमम और मिलते ज जाएंगे तर चली में वीडियो यहीं ओबा करती हूँ और बेस फाइग्जाम फाय सेलेक्शन जैहिं जैभारत